हेलो दोस्तों, मैं हूं जगदीश जोशी और आप देख रहे हैं Learn EEE। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कैलकुलेट करेंगे कि एक HP या फिर एक किलोवाट की motor कितना current लेती है। तो ये जो क्वेश्चन है ये इंटरव्यू में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो इंटरव्यू में अगर इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए इस टाइप के क्वेश्चन का आंसर करने में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से हम HP से current और किलोवाट से current किस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आपको एक सिंपल सी वैल्यू भी मिलेगी लास्ट में, जिसको कि आप सिंपल किसी भी एक HP या फिर दस HP, बीस HP, कितने भी HP या किलोवाट से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपका नॉर्मली current निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैं सिंगल फेस और थ्री फेस दोनों में ही यहाँ पे कैलकुलेट करके आपको दिखाऊंगा। इसमें हम HP और किलोवाट दोनों में ही कैलकुलेट करेंगे, आपको समझ में भी आ जाएगा। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे थ्री फेज सप्लाई सिस्टम की बात करते हैं कि भाई थ्री फेज में हम किस तरीके से HP या किलोवाट से current निकालते हैं। तो देखिए current निकालने के लिए कि कोई भी motor हमारा कितना current लेगी उसको निकालने के लिए हमको सबसे पहले तो थ्री फेज सिस्टम में पावर का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो थ्री फेज में पावर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है root three multiply voltage multiply current multiply power factor. ठीक है, ये होता है हमारा पावर का फॉर्मूला थ्री फेज सिस्टम में। तो अभी मान के चलिए हमको यहाँ पे current निकालना है, तो current निकालने के लिए हम यहाँ पे क्या काम करेंगे, सबसे पहले मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, V I and power factor. तो देखिए अगर मुझे यहाँ पे अब current निकालना है तो current निकालने के लिए मैं क्या काम करूंगा, मैं इस जो ये इतना पोर्शन है इस पोर्शन को पावर के नीचे ले आऊंगा। तो P अपॉन में root three multiply V multiply power factor. और उसके बाद हम यहाँ पे क्या काम करते हैं, हम यहाँ पे current निकालने के लिए जो हमारा इफिशियंसी जो होती है motor की उसको और हम कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको इफिशियंसी को हम क्यों कैलकुलेट करते हैं जब हम इसको निकालेंगे। तो यहाँ पे हम क्या काम करते हैं कि यहाँ पे हम current निकालने के लिए जो हमारा पावर जो है, पावर हमारा होता है motor कितने HP में है या फिर किलोवाट में है। अगर मान के चलिए एक HP की motor है तो इसका मतलब यह है कि motor हमारी 746 वाट की है। अगर एक किलोवाट में है तो इसका मतलब यह है कि motor हमारी 1000 वाट की है। ठीक है, अगर एक HP है तो 746 वाट, एक किलोवाट है तो यहाँ पे 1000 वाट हो गया। तो इसी तरीके से अगर हम इस फॉर्मूले में इस वैल्यू को रखेंगे तो पावर, अगर हम एक HP के लिए यहाँ पे निकालें तो पावर हो गई हमारी 746 वाट। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आ गया हमारा रूट थ्री वोल्टेज हमको पता ही रहती है कि वोल्टेज हमारा लगभग 415 वोल्ट रहता है। पावर फैक्टर 0.85 हम लेके चलते हैं मोटर के केस में, और इफिशियंसी हम लेके चलते हैं 0.95। ये हो सकता है अलग-अलग मोटर में वेरी कर सकती है इफिशियंसी, तो यहाँ पे आपको जो आ, मोटर की जो नेम प्लेट होगी उसमें आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पावर हमको यहाँ पे पावर मिल गया है 746 वाट। चलिए अभी हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। कैलकुलेट करने के बाद हम देखते हैं कि इसमें वैल्यू जो है वो कितनी आती है। तो चलिए सबसे पहले मैं क्या काम करता हूँ, जो ये नीचे का पोर्शन है इस नीचे के पोर्शन को हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसके लिए क्या काम करूंगा मैं, रूट थ्री मल्टीप्लाई चार सौ पंद्रह multiply zero point eight five multiply zero point nine five. तो यहाँ पे मेरा टोटल जो आ गया वो देखिए 746 तो ऊपर का है ही हमारा अभी, और जो नीचे जो आ गया मेरा वो आ गया यहाँ पे इस टोटल को कैलकुलेट करने के बाद वो आया पाँच सौ अस्सी पॉइंट चार तीन, ठीक है, यानी कि फाइव एट जीरो पॉइंट में फोर थ्री ये आ गया हमारा। तो उसके बाद अगर मैं 746 को इस वाले पोर्शन से अगर मैं भाग दूं तो यहाँ पे मेरा आएगा 746 भाग देने पे पाँच सौ अस्सी पॉइंट चार तीन को अगर मैं भाग दूंगा तो मेरा आएगा यहाँ पे 1.28 एम्पियर, यानी कि जो मेरा करंट जो है यहाँ पे वो करंट एक HP की मोटर, एक HP की मोटर जो current लेगी वो लेगी लगभग 1.28 एम्पियर, ठीक है। तो ये वेरी कर सकता है, अगर आपका मान के चलिए वोल्टेज जो है वो 415 है या फिर 410 है या 420 है तो वो उसके अकॉर्डिंग वेरिएशन आ सकता है। या फिर आपका पावर फैक्टर जो मोटर के ऊपर पावर फैक्टर लिखा हुआ है वो कितना है, आ, हो सकता है आपके पावर फैक्टर 0.80 लिखा हो, तो ये उसके ऊपर जो है वो वेरी कर सकता है। तो देखिए अब आप क्या काम कर सकते हो, अगर आपके पास 5 HP की भी मोटर है तो आप उसको 1.28 से अगर मल्टीप्लाई करोगे तो सिंपल आपका 5 HP की मोटर का जो है वो करंट निकल आएगा। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि एक HP की मोटर जो होती है वो लगभग 1.28 एम्पियर जो है वो करंट लेती है। तो देखिए अब हम यहाँ पे किलोवाट में निकालते हैं कि भाई अगर हमारे पास एक किलोवाट की मोटर है तो वो कितना current लेगी। एक किलोवाट में हमारे हजार वाट होते हैं, जैसे कि आपको पता होगा यहाँ पे एक किलोवाट में हजार वाट हो गए हमारे। उसके बाद जो यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया था, ये वाली जो इक्वेशन हमने कैलकुलेट करी थी करंट निकालने के लिए, सेम हम इसको यहाँ पे लेके आएंगे। तो यहाँ पे हम जो यहाँ पे हमने HP में 746 वाट जो हमने पावर ली थी, हम यहाँ पे अगर हमको किलोवाट में निकालना है तो यहाँ पे मैं क्या काम करूंगा, यहाँ पे हजार लूंगा क्योंकि हमको एक किलोवाट का निकालना है। तो करंट निकालने के लिए अपॉन में हम सिंपल क्या काम करेंगे, जो हमारी जो इधर की इक्वेशन थी इसी को हम सेम नोट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा रूट थ्री हो गया गुणा में 415 गुणा पावर फैक्टर हमने 0.85 लिया है और जो इफिशियंसी ली है हमने वो ली है 0.95। तो इसको कैलकुलेट कर, जो नीचे का पोर्शन है ये हमने ऑलरेडी यहाँ पे कैलकुलेट किया हुआ है, तो ऑलरेडी इसको हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं 580.43। तो यहाँ पे 1000 भागा 580.43 यहाँ पे आ गया। तो अब मैं यहाँ पे क्या काम करूंगा, अब यहाँ पे मैं हजार को 580.43 से भाग दे दूंगा। यहाँ पे 580.43 यहाँ पे भाग दिया तो यहाँ पे मेरा आया 1.72, यानी कि एक किलोवाट की जो हमारी मोटर होगी वो लगभग 1.72 एम्पियर current लेगी। ठीक है, तो इस तरीके से हम जो है वो किलोवाट और HP में current निकाल सकते हैं थ्री फेज सिस्टम में। तो देखिए यहाँ पे मैंने 0.95 जो यहाँ पे इफिशियंसी जो ली motor की, कभी भी हम motor को 100% इफिशियंसी पे यूज नहीं करते, उसकी जो जो क्षमता है उस motor की उसका हम 100% नहीं लेते उससे, तो इसलिए हम यहाँ पे 0.95 से हमने कैलकुलेट किया, इसको हमने 5% इफिशियंसी, 0.5% इफिशियंसी इसकी हमने छोड़ दी, इसलिए हमने यहाँ पे सिर्फ 0.95 ही परसेंट ही इफिशियंसी यहाँ पे इसकी कैलकुलेट करी इक्वेशन में। तो ये हो गया हमारा थ्री फेज सिस्टम। अब हम यहाँ पे इसका सिंगल फेज सिस्टम, अगर सिंगल फेस motor में अगर हम यहाँ पे बात करें कि सिंगल फेस motor में हमारी motor कितना current लेगी, तो यहाँ पे मैं आपको पावर का फॉर्मूला यहाँ पे बता देता हूँ। सिंगल फेज में पावर का फॉर्मूला जो होता है हमारा वो होता है वी आई कॉस फाई या फिर कॉस थीटा या फिर वी आई पावर फैक्टर। ठीक है, ये होता है हमारा सिंगल फेस में पावर का फॉर्मूला। तो यहाँ पे आप सिंपल क्या काम कर सकते हो, यहाँ पे जो हमारा पावर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है जैसे कि voltage multiply current multiply power factor. तो इसी तरीके से अगर हमको current निकालना है तो current निकालने के लिए हम क्या काम करेंगे, हम आ, पावर अपॉन में voltage multiply power factor multiply motor की इफिशियंसी। तो यहाँ पे अगर आप इस फॉर्मूले में इस फॉर्मूले में अगर आप अपनी वैल्यूज को रखते हो तो यहाँ पे आपका सिंपल जो है वो सिंगल फेज का current आ जाएगा। तो आपके लिए क्वेश्चन ये है कि आप मुझे एक HP की motor का current निकाल के बताएंगे और दूसरा एक किलोवाट की motor का current निकाल के बताएंगे। ठीक है, जितने भी व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप इस इक्वेशन पे एक HP की motor का current निकाल के दो और एक किलोवाट की motor का current निकाल के दो। वोल्टेज यहाँ पे आपका लगभग दो सौ, दो सौ तीस लेके चलते हैं हम, 230 वोल्ट रहेगा सिंगल फेस में, क्योंकि हम यहाँ पे सिंगल फेस motor का यहाँ पे current निकाल रहे हैं। ठीक है, तो जल्दी से आप ये कैलकुलेशन करके दो मेरे को। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग गया होगा कि किस तरीके से आप सिंपल किलोवाट और HP से current निकाल सकते हो motor का। अगर फिर भी आपके इस टॉपिक से रिलेटेड कोई डाउट रह गए हैं तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके लिए फिर से वीडियो बनाऊंगा। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बगल में जो बेल आइकॉन है उसे ऑन कर सकते हैं ताकि आपको हमारी सभी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। ओके गाइज, अपना कीमती समय हमको देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।